नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज GK GS current affairs का बीसवा पार्ट है, यानी कि ट्वेंटी पार्ट। इसमें आज हम one liner current affair QnA question and answers एक जुलाई से लेकर पंद्रह जुलाई के बीच का करंट अफेयर देखने जा रहे हैं और एक जुलाई पंद्रह जुलाई जो कि 2021 का है। क्लियर? ये भी हम यहाँ पर लिखा नहीं, बट मैं आपको बता दे रहा हूँ ये 2021 का है। वीडियो आप किसी डेट में देख रहे हो तो वो देख लीजिए। फिलहाल ये 2021 एक जुलाई से लेकर पंद्रह जुलाई तक का इसमें, और इसके अंदर हम छः मेन टॉपिक्स पे आज आप बात करने वाले हैं, जिसमें आपका पहला है राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय दिवस का, दूसरा कुछ नई लॉन्चिंग्स, राज्यों की नई योजनाएँ व कार्यक्रम, अंतर्राष्ट्रीय सामयिकी और भारत की सामयिकी, खेल समाचार यानी कि sports news. तो इसके आज इन में छः पॉइंट्स पर ही हम आज बात करेंगे। इसमें सबसे पहला हम देखते हैं अपना, सबसे पहला है अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय दिवस में अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस। सहकारिता मीन्स होता है साथ साथ, तो ये अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस जो है वो तीन जुलाई को मनाया जाता है और ये 2005 से इसका प्रारंभ हुआ था। कब से हुआ था? 2005 से। और प्रतिवर्ष हर साल ये जुलाई के पहले शनिवार को मनाया जाता है। क्लियर? अब देखते हैं इसमें इसकी थीम देखते हैं। थीम इस बार थी, इस बार की theme cooperatives for cooperatives for building a people centred and environmentally just recovery, ये इस बार का थीम है इसका। नेक्स्ट इसमें हम देखते हैं स्वामी विवेकानंद की पुण्यतिथि। सेकंड पॉइंट है आपका स्वामी विवेकानंद की पुण्यतिथि। पुण्यतिथि जो होता है वो किसी की मृत्यु की जो डेट होती है उसको कहते हैं, तो उसके उत्सव में जो हम कार्यक्रम होता है जो मनाते हैं वो पुण्यतिथि होती है। जन्म दिवस या जन्म दिवस के लिए हम मतलब बर्थडे के लिए हम जयंती शब्द का प्रयोग करते हैं, और जिस दिन मृत्यु होती है किसी व्यक्ति की उसे उस दिन को पुण्यतिथि के रूप में मनाते हैं। तो स्वामी विवेकानंद की जो पुण्यतिथि है वो है चार जुलाई को। क्लियर? नेक्स्ट बढ़ते हैं हम थर्ड पॉइंट पे, world zoonosis day. World zoonosis day ये क्या है? ये एक बीमारी है, ये एक बीमारी है और ये वर्ल्ड जूनोसिस डे जो है वो कब मनाया जाता है? छः जुलाई को। कब? छः जुलाई को। और इसके बारे में बात करें तो इसकी जो थीम है इस बार की, इस बार की इसकी थीम थी let's break the chain of zoonotic transmission. मतलब इस बार जो इसकी थीम है वो थीम का मीन्स ये है कि जो जूनोटिक इन्फेक्शन है एक, इसका ट्रांसमिशन जो है दूसरों एक दूसरे में रोकना। और एक जूनोसिस बीमारी जो है वो पशुओं से इंसानों में आई है और इंसान से इंसान में जब फैलती है, मतलब व्यक्ति से व्यक्ति में, जैसे सेम कोरोना वायरस है। कोरोना वायरस क्या हुआ, चमगादड़ से इंसान में आया, इंसान से इंसानों में फैल रहा है। तो वही ये इस, इसी तरह से ये भी है कि ये भी जो है इसी प्रकार से फैलकर एक महामारी का रूप ले लेता है। नेक्स्ट हम इसमें देखते हैं ग्यारह जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस। विश्व जनसंख्या दिवस जो होता है वो ग्यारह जुलाई को होता है। विश्व युवा कौशल दिवस ये होता है पंद्रह जुलाई को। तो यहाँ तक जो आपके दिन वाले जो थे वो तो हमने ऐसी वन लिख दिया था, लेकिन अब अब जो आगे आपकी जितने भी हैं पॉइंट्स वो सभी क्वेश्चन बेस पे होंगे। जैसे आपका इसमें है नई लॉन्चिंग में सबसे पहला पहला क्वेश्चन है इसका, स्थानीय उद्यमियों को बढ़ावा देने के लिए फ्लिपकार्ट ने कौन सा ऐप जो है लॉन्च किया? कौन सा ऐप लॉन्च किया? ऐप का नाम है शॉपसी। इसके बाद सेकंड पॉइंट है, सीबीएसई ने पचास हज़ार शिक्षकों के लिए हाल ही में कौन सा प्रोग्राम लॉन्च किया है? पचास हज़ार शिक्षकों को इन्होंने इनोवेटिव एम्बेसडर बनाने के लिए जो है सीबीएसई ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया है और इस प्रोग्राम का जो नाम है वो है इनोवेशन एम्बेसडर प्रोग्राम। क्या है? Innovation ambassador programme. Third point इसमें है इनोवेशन जो एम्बेसडर प्रोग्राम है जो सीबीएसई ने अभी लॉन्च किया, ये शुरू कब से होगा? ये शुरू होगा 16 जुलाई 2021 से, यानी कि ये वीडियो जब पढ़ रहा चुका है तो मतलब ये प्रोग्राम शुरू हो चुका है, क्योंकि करंट अफेयर 15 जुलाई तक का ही है तो इसमें 16 जुलाई के लिए होगा शब्द का यूज हुआ है इसीलिए। इसके बाद देखते हैं नंबर तीन पर राज्यों की कुछ कार्यक्रम और उनकी योजनाएँ। तो नंबर एक पर यहाँ पे है, किस राज्य ने हाल ही में जो है साधारण ब्याज पर 10 लाख तक का शिक्षा ऋण देने के लिए स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना, इस योजना का नाम याद रखेंगे स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड, किस राज्य ने शुरू की है? पश्चिम बंगाल ने शुरू की है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री कौन है? ममता बनर्जी, मुख्यमंत्री ममता बनर्जी तो अभी दोबारा चुनाव हुए थे तो यही मुख्यमंत्री दोबारा से चुनी गई हैं फिर से। इसके बाद नेक्स्ट इसमें देखते हैं हम, यहाँ पे है हाँ, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री, आंध्र प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं उनका नाम है जगन मोहन रेड्डी। तो आंध्र प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने एक योजना लाए हैं और उस योजना का नाम है वाई एस आर बीमा योजना, वाई एस आर बीमा योजना।
इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। तो नेक्स्ट पॉइंट है, किस राज्य में हेल्थ एटीएम्स लगाने की योजना लागू होगी या प्रस्ताव आया है? तो ये है उत्तर प्रदेश। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अभी प्रपोजल दिया था कि हम हेल्थ एटीएम्स लगाएंगे, जिनके द्वारा लोगों का body mass index, BP, sugar और उनका ब्लड सैंपल वगैरह जो भी है, मतलब छोटी-छोटी चीज़ों का जो है चेकअप किया जाएगा ऐसे एटीएम्स के माध्यम से। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इसमें है, तो उत्तर प्रदेश में अभी हाल ही में नए मेडिकल कॉलेज खुले हैं, नए जो नए नौ मेडिकल कॉलेज खुले हैं, तो वो किन किन शहरों में शुरू किए गए हैं। क्वेश्चन अगर आपसे आता है, किसी भी एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाए कि नौ मेडि-, नए मेडिकल कॉलेज कहाँ कहाँ पर शुरू हुए हैं, तो उन डिस्ट्रिक्ट्स के नेम हैं आपका, पहला है देवरिया, पहला देवरिया, दूसरा एटा, फिर फतेहपुर, फिर गाजीपुर, हरदोई, जौनपुर, मिर्ज़ापुर, प्रतापगढ़ और सिद्धार्थनगर। तो ये डिस्ट्रिक्ट या शहर जो हैं वो ये नौ हैं मुख्य, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं याद करने के लिए। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इसमें है, हाल ही में किस राज्य ने अपनी नई जनसंख्या नीति को प्रस्तुत किया है? तो नई जनसंख्या नीति 11 जुलाई 2021 को हमारे उत्तर प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री ने इसे प्रस्तुत किया था और उत्तर प्रदेश राज्य के द्वारा ही इसे प्रस्तुत किया गया है, जिसमें मातृ शक्ति को मतलब कह सकते हैं कि इसमें इसके द्वारा जो है जन्म दर को कम करने का प्रयास किया गया और कहा गया शिशु मृत्यु दर पर जो है कम से कम रोक, मतलब कम से कम हो या कह सकते हैं कि उसकी वृद्धि ज़्यादा ना हो। काफ़ी कुछ बातें थी उसमें। अब इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इसमें देखते हैं, भारत का पहला क्रिप्टोगैमिक गार्डन, नेम इसका ध्यान रखेंगे क्या है, क्रिप्टोगैमिक गार्डन। क्रिप्टोगैमिक मीन्स होता है छुपा हुआ, क्लियर, छुपा हुआ या कहते हैं दबा हुआ, इस मतलब सामने ना आने वाला। तो इसमें लाइकेन, ब्रायोफाइट्स इस तरह के जो पौधे हैं इस गार्डन में होंगे। और एक कौन से राज्य शहर में किया जाएगा, तो ये उत्तराखंड के देहरादून शहर में शुरू होगा। क्रिप्टोगैमिक गार्डन जो है वो उत्तराखंड के देहरादून में शुरू किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, केरल राज्य ने महिलाओं के लिए किस टीकाकरण अभियान की शुरुआत की है? केरल राज्य ने हाल ही में एक टीकाकरण अभियान की शुरुआत की थी। उस टीकाकरण अभियान का जो नाम है वो है मथुरु कवचम। ठीक, थोड़ा नाम जो है आपको मतलब अजीब टाइप सा लग रहा होगा, लेकिन उधर जो है उस, उस उधर की लैंग्वेज में ही है, केरला वगैरह की लैंग्वेज में इस तरह से होते हैं। थोड़ा संस्कृत से मैच करती हैं उधर की लैंग्वेज, काफ़ी कुछ, काफ़ी वर्ड्स जो हैं वो उधर के संस्कृत से ही मैच करते हैं। अब देखते हैं कुछ अंतर्राष्ट्रीय हालिया घटनाएं सामयिकी। तो इसमें जो है सबसे पहले देखते हैं कोरियन एयर, कोरिया की जो एयर है एयरलाइंस, तो कोरियन एयर जो है उसको air transport world A T W, इसका फुल फॉर्म है एयर ट्रांसपोर्ट वर्ल्ड का ए टी डब्ल्यू का फुल फॉर्म है। क्या है? एयर ट्रांसपोर्ट वर्ल्ड ने किस पुरस्कार से इसको नवाजा या कौन सा पुरस्कार इन्हें दिया गया है? तो इन्हें 2021 एयरलाइंस ऑफ द ईयर, जो कि जिसे हम इंडस्ट्री का ऑस्कर भी कहते हैं, उद्योग जगत का ऑस्कर कहा जाता है, किसे? एयरलाइन ऑफ द ईयर का, तो ये इन्हें मिला है, किसे? कोरियन एयर को। इसका नेक्स्ट अमेजॉन के जो नए सीईओ हैं, पहले वाले जो सी सीईओ थे, मुख्य कार्यकारी अधिकारी जैसे हिंदी में बोलते हैं, तो उसका जो नाम है वो जेफ बेजोस थे जो पहले थे, वो उन्होंने इस्तीफा दे दिया, उनकी जगह पर किसे नियुक्त किया गया है? तो अमेजन का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है, इस तरह का क्वेश्चन आपसे अगर पूछा जाता है तो इसका आंसर आप देंगे एन डी जे सी। क्या है? N D J C. Next question Nepal से आ गया, तो नेपाल का नया प्रधानमंत्री किसे चुना गया था? नया प्रधानमंत्री हाल ही में अभी, क्योंकि वहाँ के सुप्रीम कोर्ट ने जो था वर्तमान जो उनके प्रधानमंत्री पहले रहे थे वो के पी शर्मा ओली, उनको एक बार हटाया था, एक बार संसद भंग हुई थी, दोबारा बने थे, फिर दोबारा उनको सुप्रीम कोर्ट के द्वारा हटाया गया। और अब इसके नए जो मुख्यमंत्री, सॉरी, इसके नए प्रधानमंत्री जो हैं वो बने हैं नेपाल के, वो हैं नेपाली कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष शेर बहादुर देउबा। इनका नाम याद रखेंगे, क्या है? शेर बहादुर देउबा। इसके बाद नेक्स्ट इसमें देखते हैं चाइना। चाइना की बात ना करो तो वर्ल्ड की बात अब तो अधूरी है, क्योंकि चाइना कुछ ज़्यादा ही गदर काटने लगा। तो इसने चाइना ने एक नया, क्या कह सकते हैं, नई खुरापात शुरू की है। चाइना ने हाल ही में एक सैटेलाइट भेजा था और उसमें धान के बीज भेजे थे। किसमें? सैटेलाइट में। उस सैटेलाइट का नाम क्या है? तो इसमें क्वेश्चन मैंने बनाया है कि हाल ही में चीन ने किस सैटेलाइट से अंतरिक्ष में धान के बीज भेजे थे? तो ये सैटेलाइट का जो नेम है वो है चांग ए। क्या है? चांग ए फाइव, ये इसका नाम है सैटेलाइट का। और नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने इसमें बनाया है, हाल ही में किस देश ने अंतरिक्ष में लाए गए बीज के धान के, तो इन्होंने क्या किया, चीन ने जो धान के बीज अंतरिक्ष में सैटेलाइट से भेजे थे उसे वापस बुला के उसको बोया और उसकी धान की कटाई की है। तो कह रहे हैं कि कुछ ज़्यादा ही हाइब्रिड हो गए धान, पता नहीं क्या करेगा ये, तो हमें लग रहा है दुनिया की नस्ल बदल डालेगा ये चाइना, जैसे रोका ना गया ना तो ये हमें लग रहा है इंसानों को ना, इंसानों को प्रयोग कर करके पता नहीं क्या छिपकली बंदर ही बना बना देगा सबको, जीने तो वैसे ही नहीं दे रहा किसी को। लास्ट इसमें इंटरनेशनल, ये वैसे तो है इंडिया से संबंधित, लेकिन ये जो है अमेरिकन है, इस वजह से इनका जो है हमने अंतर्राष्ट्रीय में रख दिया। तो भारत की मूल महिला हैं, भारतीय मूल की एक महिला हैं, या कह सकते हैं एक लड़की है, तो उस जो उनका नाम है, वैज्ञानिक हैं, तो उनका थोड़ा सा इज्जत से नाम लेंगे। तो भारत की एक मूल की एक वैज्ञानिक हैं, उनको द्वितीय भारतीय महिला का मतलब ऐसी भारतीय महिला बनने का अवसर मिला है जो अंतरिक्ष में जा चुकी हैं। उनका नाम है शिरीषा बांदला। क्या है? शिरीषा, शिरीषा, वैसे श्रीषा भी लिखा कहीं पे, शिरीषा बांदला ये उनका नाम है, याद रखेंगे। अभी हाल ही में इनका जो है, इनको अंतरिक्ष में जाने का मौका मिला है। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट भारत की कुछ बात कर लेते हैं। तो बाहर भारत की समसामयिकी में जो वैश्विक साइबर सूचकांक है जी सी आई, इसमें टॉप टेन में भारत जो टॉप टेन में किस देश ने पहली बार सैंतीस स्थान ऊपर आकर छलांग लगाई है? तो ये भारत है। भारत जो था सैंतीस स्थान जो था वो नीचे से ऊपर आया है और टॉप टेन में इसने जगह बना ली है वैश्विक साइबर सूचकांक में। और अभी प्रथम स्थान पर अमेरिका, यूके और कनाडा ये सब हैं। पहले पे अमेरिका, फिर यूके है सेकंड, फिर थर्ड कनाडा और जर्मनी, ये सब कंट्री हैं। तो फिलहाल हम टॉप टेन में आ गए, ये बहुत बड़ी बात है, भारत के लिए बहुत बड़ा एडवांटेज है इस चीज़ का। इसका नेक्स्ट, उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? नए मुख्यमंत्री अब उत्तराखंड के बने हैं पुष्कर सिंह धामी। नाम इनका याद रखेंगे। पुराने वाले कौन थे इनसे पहले? तीरथ सिंह रावत। क्लियर? इससे पहले कौन से थे? तीरथ सिंह रावत। नेक्स्ट देखते हैं, पूर्वोत्तर में हाल ही में किस स्थान पर पहली बार यात्री ट्रेन का सफल परीक्षण हुआ है? तो पूर्वोत्तर में अगर स्टेट की बात करें तो असम से मणिपुर में हुआ है, और अगर शहरों की बात करें तो असम के सिलचर शहर से, असम के सिलचर से मणिपुर के बांगचुंग पाओ, वांगचुंग पाओ स्टेशन तक जो है इसका सफल परीक्षण किया गया है। स्टेट आपसे पूछेगा तो आप बताएंगे असम से मणिपुर। अभी एक क्वेश्चन मैं यहाँ पे लिखा नहीं है मैंने, हो सकता है वो नेक्स्ट वाले में आ जाए, जिसमें आपका नेपाल, भारत से नेपाल के बीच में ट्रेन जो है उसका भी एक नई ट्रेन एक चली है, तो उसका भी क्वेश्चन हो सकता है नेक्स्ट आपको मिले। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इसमें है स्टार्टअप क्लिक, वो नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे वो वाला होगा। तो स्टार्टअप क्लिक द्वारा ग्लोबल स्टार्टअप्स इकोसिस्टम 2021 में भारत को किस स्थान पर रखा गया है? तो इसमें भारत को बीसवां स्थान मिला है। कौन सा? बीसवां स्थान। सौ देशों की ये बनाई गई थी सूची जिसमें आप भारत को बीसवां स्थान मिला है, सौ देशों में बीसवां, फिर भी काफ़ी अच्छा है, बेटर है। वायुसेना की पश्चिमी कमान में A O C A A O C in C यानी कि air officer commanding in chief, इसका फुल फॉर्म है ए ओ सी इन सी का जो है वो किसे बनाया गया? तो इनका नाम है बी आर कृष्णा. वायुसेना की पश्चिमी कमांडर कमांड जो होती है उसका इन्हें चीफ बनाया गया है, air in chief commanding B R Krishna, इनका नाम है बी आर कृष्णा.
लास्ट में देखते हैं खेल समाचार। खेल समाचार जो है sports news यानी, तो इसमें टोकियो ओलंपिक जो कि आज जिस डेट पे हम ये वीडियो डालने वाले हैं इसी डेट पे आज से जो है टोक्यो ओलंपिक शुरू हो चुका है, आज तेईस जुलाई से। तो टोक्यो ओलंपिक में भारत की ज्यूरी जो मतलब वहाँ से भारत से जो ज्यूरी में सदस्य बनाए गए हैं, छब्बीस लोगों की ज्यूरी है, उसमें एक सदस्य यहाँ से भारत से भी हैं, उनका नाम है, किसे नियुक्त किया गया था, इनका नाम है पवन सिंह। तो टोक्यो ओलंपिक में भारत ज्यूरी सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया, अगर एक क्वेश्चन पूछा जाता है तो इनका आंसर होगा पवन सिंह। इसका next question, badminton world federation B W F ने भारत में किस चैंपियनशिप के आयोजन का फैसला लिया है? मतलब भारत में बी डब्ल्यू एफ जो है वो कौन सी चैंपियनशिप कराएगा? तो ये 2026 में वर्ल्ड चैंपियनशिप जो है बैडमिंटन की वो कराने का फैसला लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन टी ट्वेंटी में और नेक्स्ट या लास्ट क्वेश्चन टी ट्वेंटी में चौदह हज़ार रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी कौन से बने? टी ट्वेंटी जो है वो है क्रिस गेल। क्या नाम है उनका? क्रिस गेल। चौदह हज़ार रन बनाने वाले सबसे पहले खिलाड़ी बन गए हैं। तो आज का ये इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और जिसमें आपका बाकी बचा हुआ जुलाई का करंट अफेयर कवर करवाएंगे। Thank you so much, video देखा हो यहाँ तक। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, टेक केयर।